हमिरपुर शेह के कुछ पाड़ों में इंदे पानी की सप्लाई देनी का मामला सामने आया है मामले में IPH विवाग से शिकायत करने की बाबसूत भी समस्य का हाल ना होने पर मामला प्रेस क्लब हमिरपुर ने उठाया है प्रेस क्लब हमिरपुर के सदस्यों ने IPH के स्टी राकेश कुमार महाजन से मुलाकात करके जल्द समस्य के हल करने की मांग की है साथ ही सदस्यों ने IPH विवाग के अधिकारियों का ब्यभार भी संतूस्ती जनक ना होने पर एतराज जताया बतादे कि हमिरपुर शेयर के बार नमर पांच और नौ में सीवरिस युक्त गंदला पानी पिछले काफी समय से पहुँच रहा है जिस कारण उभोगताओं को खासी परिशाने हो रही है वहीं कुछ उभोगताओं ने इस बावत आईपीच विवाग के अधिकारियों के शिकायत पिकी लेकिन फिर भी समस्या जसकी तस बने हुई है जिस पर अब प्रेस कलब हमिरपूर ने बीड़ा उठाते हुई आईपीच विवाग के ऐसी से मुलाकात करके समस्या के निदान की गुहार लगाई है प्रेस कलब हमिरपूर के अध्यक्षिं दिरेश कवर ने कहा कि शेहर में सिवर जीवक पानी की शिकायत को लेकर सदस्तियों ने ऐसी से मुलाकात की उन्होंने कहा कि शेहर के लोगों ने भी एक्षिं से सिकायत की थी लेकिन इसके बाब सूद भी कारवाही नहीं हुई है अभी अन्ता इरिगेशन और पब्लिक हेल्प के पास हम आज गए थे और शेहर में जो गंदे पानी की शिकायते आई हैं वार नमबर पांच और नौ और दस की तरफ उसके वारे में हमने उन्हें बताया है इस मामले को पांच शे दिन पहले शेयर के कुछ लोगों ने एकसियन आई पिएच को बताया था उस पर कुछ कारवाई नहीं हुई थी वक्त पे और आनन पानन में पिछले कल कुछ वहां पर उन्होंने रिपेर भर किया है तो लोगों को कंटैमिनेटेड वाटर मिला है पीने को और कई लोगों के वो टांकियां जो प्रावेट बनी हुई हैं उन्हें वो पानी गया है तो उनको सफाई का अब एक नया प्रॉब्लम खड़ा हो गया है इसी तरह वाड नमबर एक में भी कहीं ये शिकायत आई थी कि कुछ कववे के पंक नलके से निकले हैं वह सारी चीज़ें जो है वह सारी शिकायते जो थी लोगों की उनको लेकर हम लोग आँच मुख्या बिन्दा से मिले हैं उन्होंने अश्वाशन दिया है कि जारी समस्याओं का समधान करेंगे लेकिन साथ ही एक मसला ये था कि अधिकारी जो इस चीज़ के लिए रिस्मॉसिबल है उनके गहवार आम लोगों से कुछ अपती जनग रहा है तो उसकी भी हमने शिकायत की है कि अधिकारी अगर लोगों से प्यार से और समझा बुझा कर उन्हें उनकी समस्याओं का निवारन करें तो ज़्यादा बेतर होगा वरिष्ट सदसे एडवोकेटर शुशिल शर्मा ने कहा कि दूशित पेजल की शिकायतों को लेकर ऐसी से मुलाकात करके समस्याओं को हल करने के लिए बात रखी है उन्होंने कहा कि ऐसी ने आसवाशन दिया है कि दू माह के अंदर समस्याओं को पूरी दरह से निप्टाने के लिए काम किया जाएगा हमीरपूर में दूशित पेजल को लेकर अभी जो शिकायते आई हैं उनके निवारेन के लिए कुछ पत्रकारों मित्रों के साथ हम लोगों ने जो यहां के मुख्या अभी हनता है शिरी महाजन जी उनसे बात की है और उनने हमें आसवाशन दिया है कि दो महीने के अंदर अंदर हमीरपूर में जो दूशित पेजल की जो समस्या है उसका तुरंक प्रभाव से निवारेन करेंगे और जितना जल्दी हो सकेगा जो नई स्कीम है उसको भी जो चालू कर दिय जाएगा और हमें यह बहुत ही अच्छे तरीके से उनने आसवाशन दिया है कि जितना जल्दी हो सकेगा हम लोग जो हैं जो पराणी पाइप्स हैं उनके जो नालियों से होकर गुजरती हैं उनके बारे में भी कोई फैसल लेके उनको भी बदलने की कोशिश करेंगे तो मै कुछ पत्रकार मित्रों के साथ दुरुविवार किया है फोन पर और उनका जो धिलमूल रविया है निराशा जनक रविया है लोग पत्रकारों के साथ और जो लोगों कि समस्याओं के निवारन के लिए उनका जो धिलमूल रविया है उसकी भी शिकायत की गई है उसके बार ऐसी IPH हमीरपूर राकेश कमार महाजन ने कहा कि बरसास से पहले गंदले पाने की समस्या को हल करने के लिए कोशिश की जाएगी उन्होंने कहा कि पिछले पांच सालों से समस्या बने हुई है जिसे सुलजाया जाएगा साथी उच अधिकारियों की विवहार को लेकर कहा कि अधिकारियों को जंता से सहयोग बनाये रखने के लिए कहा जाएगा हमीरपूर शेर के सारे प्रूबश पत्रगार से मारी वातला पूरी है हमीरपूर वाटस प्लाइए की बारे में तो अमीरपूर बाट स्प्लाई स्कीम इस बार हम बरसाथ से पहले जो है इसको प्रिशन करने की बरपूर कोशिद कर रहे हैं ताकि जो पांच से साल से समस्चय चली हुई है मारी मड़ी वाटर की बरसाथ के टाइम में उससे हम इसको निजात दिलाने का प्रियतन करेंगे इसको पुछ जो प्राणी मारी पाइप ск decision करकी इन को समuse में पर is conviction करके water quality ओर quantity दुनों ensure करेंगे सरुध कुछ अधिकारियों का behavior के भी pressure engine लगाए यह रहेंगे इसको एसक 넘क्तार। जी बैसे हरा दिकारी को चाहिए कि एक सॉफ्ट स्पोकन हो पपलिक को भी जेहीं सॉफ्ट स्पोकन हो लेकिन कभी हो जाता है ऐसा तो ऐसी मतरुब उस बारे में ज्यादा मैं कमेंट नी करना चाहूंगा लेकिन आप कभी भी कुछ देखते हो महारे पास आए मैं इहीं